तो दोस्तों, आप Samsung के मोबाइल से video रिकॉर्डिंग कैसे करें जब educationalvideo बना रहे हैं या कोई अन्य video बना रहे हैं तो उसमें आप किन किन बातों का ध्यान रखें। यह Samsung का ए फिफ्टी थ्री मोबाइल है जो कि तीस हज़ार प्लस कीमत का है। और यदि आप अच्छा video क्वालिटी चाहते हैं और आप चाहते हैं कि एंड्रॉयड मोबाइल हो तो उसमें आप Samsung के एस सीरीज़ में जा सकते हैं, चाहे आपका एस ट्वेंटी थ्री एफ ई हो, एस ट्वेंटी टू हो या एस ट्वेंटी थ्री हो, वो है जो video में बेस्ट रहेगी, क्योंकि उसके जो कैमरे इत्यादि की लाइफ है वो थोड़ी लंबी होती है। इसका दोस्तों क्या होता है कि कैमरा थोड़े समय के बाद, यानी एक साल के बाद इसके लेंस वगैरह ये थोड़े बहुत ब्लर हो जाते हैं, इसका क्वालिटी पहले जैसा नहीं रहता है। जैसा कि यहाँ पर आपके पास video रिकॉर्डिंग करने के लिए S D thirty F P S, full S D thirty F P S, full S D sixty F P S और ultra S D thirty F P S. तो यहाँ से पहले आपको अपना सेटिंग डिसाइड करना है। तो जैसे आ, यहाँ से हम full S D thirty F P S कर देते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको अपना रेशियो सेट करना है और ये आपको रेशियो रखना है बच्चों दोस्तों सोलह रेशियो नौ रखना है, ठीक है। वन रेशियो वन करने से ये ऐसा छोटा हो जाएगा। यही आपका YouTube के लिए कंफर्टेबल होता है। अब इसमें आपके पास देखिए यहाँ पे एक जीरो पॉइंट फाइव एक्स लेंस आता है। यदि आप बहुत नज़दीक से video बना रहे हैं और आप चाहते हैं कि एरिया ज़्यादा कवर करें तो आप क्या करेंगे, जीरो पॉइंट फाइव एक्स कर देंगे। इसमें भी देखिए आपका ये क्वालिटी ठीक ठीक ले लेता है। और इसके अलावा आप अपना वन एक्स में नॉर्मली रिकॉर्डिंग जो करते हैं वो आपका वन एक्स में लेकर करते हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पे सेटिंग में आ जाते हैं। तो सेटिंग में हमारे पास यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन रहते हैं। एक जो सबसे ज़रूरी ऑप्शन है video का वो है high high efficiency video videos, ये आप ऑन करके रखेंगे। इसको ऑन करने से फ़ायदा क्या होगा, आपका video है जो कम एम बी का बनेगा। तो यहाँ देख सकते हैं save space without sacrificing video quality, यानी video क्वालिटी में कोई बदलाव नहीं आएगा लेकिन आपका स्पेस सेव कर देगा। ऑटो एफ पी एस से हम अपने यहाँ पे लो लाइट कंडीशन में अच्छा video रिकॉर्डिंग कर पाएंगे, तो इसको ऑन कर देना है। कुछ video में यह नहीं होता है। और जैसे video स्टेबलाइजेशन यदि हम यहाँ से ऑन करेंगे तो आपका video है जो स्टेबल आएगा, ठीक है। यदि ज़रूरत नहीं है तो इसको हमें ऑफ़ करके रखना, जैसे हम कहीं पे स्टैंड वगैरह पे रख के कर रहे हैं तो इसको ऑफ़ करना है। तो video के लिए आपके यहाँ पर इसमें तीन सेटिंग है मुख्य रूप से। ओके, इसमें और ज़्यादा कोई सेटिंग नहीं दे रखी है, नहीं स्टेरियो ऑडियो वगैरह वो इसमें सेटिंग नहीं है क्योंकि वो जो एस सीरीज़ में आती है, ठीक है। अब उसके अलावा यहाँ से आप फ़िल्टर लगा सकते हैं। देखिए बहुत सारे आपको यहाँ पर अलग-अलग फ़िल्टर मिलते हैं, ठीक है। फ़िल्टर से भी आपका video क्वालिटी काफ़ी इम्प्रूव हो जाता है, ठीक है, अलग-अलग स्थिति परिस्थिति के हिसाब से।
ओके, वापस इसको करने से हम फ़िल्टर से बाहर चले जाएंगे। तो मुख्य रूप से आपके यही सेटिंग रहती है। और इसमें मोर में आएंगे तो आपके पास यहाँ पर इसमें प्रो video भी ऑप्शन है, तो प्रो video से भी आप अपना एक बढ़िया क्वालिटी का video रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसके अलावा video रिकॉर्डिंग करें तो उस समय क्या ध्यान रखें, हमेशा अपना माइक्रोफोन लगा कर ही video रिकॉर्डिंग करना चाहिए। उससे क्या फ़ायदा होगा, आपका video क्वालिटी अच्छा आएगा। धन्यवाद।